हेलो बच्चों, welcome to Toppers तक। कक्षा दस हिंदी की क्लास में आप सभी का स्वागत है। हिंदी से पंद्रह महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न हैं जो 2023 board exam में आने वाले हैं। अगर आप 2023 board exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन को देख के जाइएगा, क्योंकि 100 परसेंट गारंटी देती हूँ कि आप लोगों के लिए 2023 में प्रश्न यहीं से पूछे जाएंगे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और अगर आप 2023 board exam की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए तो हम क्वेश्चन नंबर एक से शुरुआत करते हैं। तो चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, द्विवेदी युग की काल अवधि है। ठीक, पहला ऑप्शन दिया गया है सन 1850 से 1900, दूसरा ऑप्शन दिया गया 1900 1922, तीसरा ऑप्शन दिया गया 1922 से 1938 और चौथा ऑप्शन दिया गया 1938 से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी। तो इसमें द्विवेदी युग की काल अवधि की बात करें तो इसमें हो जाएगा उन्नीस सौ उन्नीस सौ बाईस, ठीक, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बाईस। इसमें अगर हम बात करें 1850 से 1900, ये हो जाएगा भारतेंदु युग। क्या हो जाएगा? भारतेंदु युग। इसके बाद अगर हम बात करें 1922 से 1938, ये हो जाएगा छायावाद युग। क्या हो जाएगा? छायावाद युग। इसके बाद उन्नीस सौ अड़तीस उन्नीस सौ तिरपन, ये हो जाएगा प्रयोगवाद युग, प्रयोगवाद युग। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है, क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर फिर किस लेखक की रचना है। पहला ऑप्शन दिया गया अमृत राय का, दूसरा ऑप्शन दिया गया महादेवी वर्मा का, तीसरा ऑप्शन दिया गया हरिवंश राय बच्चन का, कि चौथा ऑप्शन दिया गया जयशंकर प्रसाद का। तो इसमें अगर हम बात करें क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर फिर बचपन से पढ़ते चले आ रहे हैं, इसका कौन सा हो जाएगा, इसमें कौन से लेखक हो जाएंगे, तो ये हो जाएंगे हरिवंश राय बच्चन जी हो जाएंगे। इसके बाद अगर हम बात करें अमृत राय को, तो इनका हो जाएगा कलम का सिपाही, कलम का सिपाही, इनको उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसके बाद अगर हम बात करें महादेवी वर्मा की, महादेवी वर्मा की रचना हो जाएगी निहार रश्मि, निहार रश्मि, नीरजा, यामा और दीपशिखा। यामा और दीपशिखा किसका हो जाएगा, ये हो जाएगा महादेवी वर्मा का। इसके बाद अगर हम बात करें जयशंकर प्रसाद का, तो जयशंकर प्रसाद का हो जाएगा कामायनी। क्या हो जाएगा? कामायनी, आंसू, लहर और झरना। लहर और झरना किसका हो जाएगा? जयशंकर प्रसाद का। तो इसमें क्या भूलूं क्या याद करूं, निर्माण का निर्माण फिर फिर किस किस लेखक की रचना है, तो ये हो जाएंगे option number C Harivansh Rai Bachchan. अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा तीन नंबर है, तीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कला और संस्कृत के लेखक हैं। पहला ऑप्शन दिया गया हजारी प्रसाद द्विवेदी, दूसरा ऑप्शन दिया गया धर्मवीर भारती, तीसरा ऑप्शन दिया गया जैनेन्द्र कुमार और चौथा ऑप्शन दिया गया वासुदेव शरण अग्रवाल। तो इसमें बात करें कला और संस्कृत के लेखक की तो इसमें हो जाएंगे वासुदेव शरण शरण अग्रवाल जी हो जाएंगे। इसके बाद अगर हम बात करें हजारी प्रसाद द्विवेदी की तो इनकी रचना होता हो जाती है कल्पलता, इनकी रचना हो जाती है कल्पलता, कल्पलता और कुटज इनकी हो जाती है। इसके बाद अगर हम बात करें धर्मवीर भारती, धर्मवीर भारती की हो जाती है अंधा युग, इसके बाद गुनाहों का देवता, अंधा युग एवं गुनाहों का देवता। और जैनेन्द्र कुमार की हो जाती है फांसी, इसके बाद एक रात, एक रात और दो चिड़िया, दो चिड़िया किसकी हो जाती है? जैनेन्द्र कुमार की। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है चार नंबर, चार नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? अमीर खुसरो की रचना का नाम है। पहला ऑप्शन दिया गया सप्तानुशासन, दूसरा ऑप्शन दिया गया बीजक, तीसरा ऑप्शन दिया गया अष्टयाम, चौथा ऑप्शन दिया गया पहेलियाँ या मुकरियाँ। तो इसमें अमीर खुसरो की रचना की बात करें तो अमीर खुसरो की रचना हो जाती है ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हो जाती है पहेलियाँ या मुकरियाँ। इसके बाद अगर हम बात करें शब्दानुशासन, ये शब्दानुशासन किस किसकी रचना है? तो ये हो जाएगी हेमचंद्र जी की। किसकी? हेमचंद्र जी की। बीजक हो जाती है कबीरदास जी की, बीजक हो जाती है कबीर दास जी की। इसके बाद अगर हम बात करें अष्टयाम हो जाएगा किसका? नाभादास जी का। किसका? नाभादास जी का। तो इसमें ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन डी। पाँच नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से छायावाद युग के लेखक हैं। पहला ऑप्शन दिया गया सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, दूसरा ऑप्शन दिया गया शिव मंगल सिंह सुमन, तीसरा ऑप्शन दिया गया कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर और चौथा ऑप्शन दिया गया पद्म सिंह शर्मा। तो इसमें हम छायावाद युग की बात करें तो इसमें हो जाएंगे Suryakant Tripathi Nirala, option number A. इसके बाद अगर हम बात करें शिवमंगल सिंह सुमन, ये किसके हो जाएंगे? ये हो जाएंगे प्रयोगवाद युग के। किसके? प्रयोगवाद युग के। इसके बाद अगर हम बात करें कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, ये हो जाएंगे शुक्लोत्तर युग। किसके? शुक्लोत्तर युग। इसके बाद बात करें पद्म सिंह शर्मा, ये किसके हो जाएंगे? द्विवेदी युग के। किसके? द्विवेदी युग के। तो पाँच का ऑप्शन ये सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छः क्या कर रहा है? सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन वर्ष, मतलब सरस्वती पत्रिका किस वर्ष में प्रकाशित की गई थी? पहला ऑप्शन दिया गया 1826 में, दूसरा ऑप्शन दिया गया सन 1900 में, तीसरा ऑप्शन दिया गया है अट्ठारह सौ उनचास में और चौथा ऑप्शन दिया गया 1780 में। तो सबसे पहले देखते हैं सरस्वती पत्रिका किसकी है। तो सरस्वती पत्रिका किसकी है तो हो जाएगा आचार्य महावीर प्रसाद जी की है। किसकी है? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की है। और कब प्रकाशित की गई थी? तो सन उन्नीस सौ में, है ना, सन उन्नीस सौ में प्रकाशित की गई थी। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन सात नंबर है। सात नंबर क्या कह रहा है? खड़ी बोली की प्रथम गद्य रचना मानी जाती है। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है राग दरबारी, दूसरा ऑप्शन दिया गया है क्या भूलूं क्या याद करूँ, तीसरा ऑप्शन दिया गया गोरा बादल की कथा और चौथा ऑप्शन दिया गया साहित्यालोचन। ठीक तो इसमें बात करें कि खड़ी बोली की प्रथम गद्य रचना मानी जाती है तो ये कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ये हो जाएगा गोरा बादल की कथा। ठीक, कौन सा सही हो जाएगा? गोरा बादल की कथा। इसमें बात करें कि इसके लेखक कौन है तो ये हो जाएंगे मलिक मोहम्मद जायसी जी। कौन हो जाएंगे? मलिक मोहम्मद जायसी की किसका? गोरा बादल की कथा लिखे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें राग दरबारी, तो राग दरबारी किस मतलब किस लेखक की रचना है तो ये हो जाएंगे श्री लाल शुक्ल जी। किसकी है? श्री लाल शुक्ल जी की रचना है। इसके बाद क्या भूलूं क्या याद करूं, अभी मैंने पहले यही क्वेश्चन था दूसरा वाला, इसमें हो जाएंगे हरिवंश राय बच्चन जी। इसके बाद साहित्य आलोचन किसका हो जाएगा? श्याम सुंदर दास जी का। किसका? श्याम सुंदर दास जी का। तो इसका सात नंबर का क्वेश्चन कौन सा सही हो जाएगा? सात नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा सी, क्या गोरा बादल की कथा सही हो जाएगा। ठीक, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है कि राम वृक्ष बेनीपुरी किस निबंध के लेखक हैं? पहला ऑप्शन दिया गया बट पीपल, दूसरा ऑप्शन दिया गया ठलुआ कल्ब, तीसरा ऑप्शन दिया गया पूस की रात और चौथा ऑप्शन दिया गया गेहूं और गुलाब। तो इसमें अगर हम बात करें राम वृक्ष बेनीपुरी की तो ये हो जाएगा गेहूं और गुलाब। ठीक, गेहूं और गुलाब। इसके बाद अगर हम बात करें बट पीपल, ये बट पीपल हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर की रचना हो जाएगी। ठलुआ कल्ब हो जाएगा और पूस की रात, ये दोनों किसका है? मुंशी प्रेमचंद जी का है। किसका है? मुंशी प्रेमचंद जी का है। तो राम वृक्ष बेनीपुरी किस निबंध के लेखक हैं? तो हो जाएगा गेहूं और गुलाब, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है तिब्बत यात्रा के लेखक हैं। पहला ऑप्शन दिया गया अज्ञेय, दूसरा ऑप्शन दिया गया रामकृष्ण दास, तीसरा ऑप्शन दिया गया राहुल सांकृत्यायन और चौथा ऑप्शन दिया गया अध्यापक पूर्ण सिंह। तो तिब्बत यात्रा किसका हो जाएगा? तिब्बत यात्रा हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन जी का। इसके बाद अगर हम बात करें अज्ञेय जी, अज्ञेय जी की रचना कौन सी हो जाएगी? तो इनकी हो जाएगी भग्नदूत। क्या हो जाएगा? भग्नदूत और चिंता। किसकी हो जाएगी? अज्ञेय जी की। इसके बाद रामकृष्ण दास की बात करें तो इनकी हो जाएगी दुखनी, इनकी हो जाएगी दुखनी बाला। इसके बाद अगर हम बात करें अध्यापक पूर्ण सिंह की हो जाएगी मजदूरी और प्रेम। किसकी हो जाएगी? ये हो जाएगी अध्यापक पूर्ण सिंह की। तो इस नौ का ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है कि कौन सा युग हिंदी गद्य के उत्कर्ष का सूर्योदय काल था? मतलब कह रहा है कि कौन सा युग ऐसा युग है जो हिंदी गद्य को उत्कर्ष का सूर्योदय काल था। ठीक, इसमें पहला ऑप्शन दिया गया छाया उदोत्तर आदि युग, दूसरा ऑप्शन दिया गया द्विवेदी युग, तीसरा ऑप्शन दिया गया छायावाद युग और चौथा ऑप्शन दिया गया भारतेंदु युग। तो इसमें अगर हम बात करें कौन सा सही हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा भारतेंदु युग, सही इसका सही हो जाएगा, है ना, ऑप्शन नंबर डी किसका, दस का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं कि रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं, ठीक। ये लगभग लगभग हर परीक्षाओं में पूछा जाता है और अब की बार ये भी क्वेश्चन आएगा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ, इसको इम्पोर्टेंट लगा लीजिए इस क्वेश्चन को। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है कि रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं। पहला ऑप्शन दिया गया ईसा अल्लाह खां, दूसरा ऑप्शन दिया गया सदल मिश्र, तीसरा ऑप्शन दिया गया लल्लू लाल और चौथा ऑप्शन दिया गया दौलत राम। रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन हो जाएंगे, इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए ईसा अल्लाह खां। इसके बाद अगर हम बात करें सदल मिश्र की रचना क्या हो जाएगी, तो इसमें सदल मिश्र की रचना कौन सी हो जाएगी, सदल मिश्र की हो जाएगी नासिकेतोपाख्यान। किसकी हो जाएगी, सदल मिश्र की हो जाएगी। लल्लू लाल की बात करें तो इनकी हो जाएगी बैताल, बैताल पच्चीसी। किसकी हो जाएगी, लल्लू लाल की। और इसके बाद अगर हम बात करें दौलत राम का हो जाएगा पद्म पुराण। किसका, पद्म पुराण किसका हो जाएगा, दौलत राम का। तो ग्यारह का कौन सा सही हो जाएगा, ग्यारह का ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह है। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, सत्यार्थ प्रकाश रचना है। पहला ऑप्शन दिया गया वासुदेव शरण अग्रवाल, दूसरा ऑप्शन दिया गया राजा लक्ष्मण सिंह, तीसरा ऑप्शन दिया गया स्वामी दयानंद और चौथा ऑप्शन दिया गया सदल मिश्र। तो इसमें हम बात करें सत्यार्थ प्रकाश की रचना, मतलब इनकी रचना किसकी रचना है, तो ये हो जाएगा स्वामी दयानंद जी की हो जाएगी। कौन सा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है, छायावादोत्तर काल की पत्रिका है। पहला ऑप्शन दिया गया सरस्वती, दूसरा ऑप्शन दिया गया कादम्बिनी, तीसरा ऑप्शन दिया गया हंस और चौथा ऑप्शन दिया गया हरिश्चंद्र मैगजीन। तो इसमें अगर हम बात करें छायावादोत्तरवाद पत्रिका की, तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा, कादम्बिनी, है ना, कादम्बिनी पत्रिका है। कब प्रकाशित हुई थी, तो ये हुई थी अट्ठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। इसके लेखक कौन हो जाएंगे, इसके लेखक हो जाएंगे बद्री नारायण, बद्री नारायण चौधरी, बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन, ठीक, प्रेम घन किसके हो जाएंगे, कादम्बिनी के। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए फिर हम और ऑप्शन इसमें देख लेते हैं। इसमें अगर हम बात करें सरस्वती पत्रिका की, तो सरस्वती पत्रिका कब प्रकाशित हुई थी, सन उन्नीस सौ में प्रकाशित हुई थी। इसके लेखक हो जाएंगे कौन, चिंता चिंतामणि घोष जी हो जाएंगे, है ना, सरस्वती पत्रिका के। इसके बाद अगर हम बात करें हंस की, तो हंस पत्रिका कब प्रकाशित हुई थी? तो 1930 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। इसके लेखक हो जाएंगे मुंशी प्रेमचंद जी। इसके लेखक हो जाएंगे मुंशी प्रेमचंद जी। इसके बाद अगर हम बात करें हरीशचंद्र मैगजीन की, तो ये पत्रिका कब प्रकाशित हुई थी? तो वो अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। इसके लेखक कौन हो जाएंगे? हरीशचंद्र जी हो जाएंगे। कौन? हरीशचंद्र जी हो जाएंगे। तो तेरह का कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध आलोचक हैं? ठीक, पहला ऑप्शन दिया गया मुंशी प्रेमचंद जी, दूसरा ऑप्शन दिया गया महादेवी वर्मा जी, तीसरा ऑप्शन दिया गया जयशंकर प्रसाद जी और चौथा ऑप्शन दिया गया आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। इसमें अगर हम बात करें प्रसिद्ध आलोचक की, तो इसमें प्रसिद्ध आलोचक कौन हो जाएंगे? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हो जाएंगे, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कह रहा है कि निम्न में से प्रेमचंद्र के समकालीन दो लेखक कौन थे? पहला ऑप्शन दिया गया जयशंकर प्रसाद और जैनेन्द्र कुमार, दूसरा ऑप्शन दिया गया भिखारी दास और जयशंकर प्रसाद, तीसरा ऑप्शन दिया गया सूरदास और रसखान और चौथा ऑप्शन दिया गया प्रेमचंद और कबीरदास। तो इसमें अगर हम बात करें प्रेमचंद के दो समकालीन समकालीन लेखक की, तो इसमें कौन सा हो जाएगा? जयशंकर प्रसाद और जैनेन्द्र कुमार क्या थे? प्रेमचंद जी के समकालीन लेखक के। आज के हमारे पंद्रह महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न थे जो आप लोगों के लिए 2023 board exam में आने वाले हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। ठीक, तो ये रहे आज के हमारे पंद्रह क्वेश्चन। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी।